एवरीवन, स्वागत है आपका win IAS YouTube channel पे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे चार जून को मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का जो पेपर हुआ था उसके मॉडल आंसर्स को। हम लोग को सबसे पहले थ्री मार्क कर लेते हैं। पहला प्रश्न है द इंडियन स्ट्रगल. यह सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखित एक पुस्तक है जिसमें 1920 से लेकर 1942 ईस्वी तक की घटनाओं का उल्लेख है और मुख्यतः स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास का वर्णन है। बस ये तीन पॉइंट ही हमें यहाँ मेंशन करने हैं। दूसरा हमारा प्रश्न है फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। यह भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर था जिसका कार्यकाल 1505 से 1509 ईस्वी तक था और यह अपने ब्लू वाटर पॉलिसी के लिए प्रसिद्ध है। ब्लू वाटर पॉलिसी से तात्पर्य था कि अल्मीडा ये मानता था कि समंदर में यानी पानी में जिसका अधिकार होगा वही शक्तिशाली होगा, तो उस इसके इस विचार को ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है। तो आपको सिर्फ इसको मेंशन करना है, इसका डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है। अगला प्रश्न है बक्सर का युद्ध। यह युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह को बक्सर में लड़ा गया। अंग्रेजों एवं मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम की संयुक्त सेनाओं के मध्य, और इस युद्ध में ब्रिटिश जीत गए थे और जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने इलाहाबाद की संधि की। अगला हमारा प्रश्न है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के दोष। तो दोष लिखने के लिए अगर आपको प्रावधान याद है तो दोष आप उसमें कमियां ढूंढ लेंगे। जैसे 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में प्रावधान था कि गवर्नर जनरल के साथ उसके लिए एक परिषद का गठन किया गया, चार सदस्यीय परिषद का, जो गवर्नर जनरल को कोई भी निर्णय लेने के लिए सलाह देती और जो निर्णय था वो बहुमत के आधार पर होना था। तो इससे ये पता चलता है कि गवर्नर जनरल की जो पोजीशन थी वो परिषद की अपेक्षा कमज़ोर हो गई। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की व्यवस्था की गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अधिकारों की बात नहीं कही गई। सुप्रीम कोर्ट को कौन-कौन से अधिकार होंगे, किन नियमों के आधार पर, किन कानून के आधार पर सुप्रीम कोर्ट कार्य करेगा, यह इस अधिनियम में उल्लेख नहीं था। तो यह भी एक कमी है, दोष है। और तीसरा पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं, स्वच्छ प्रशासनिक व्यवस्था यह कायम नहीं कर सका। क्यों? क्योंकि प्लासी के युद्ध के बाद भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया था कंपनी में। तो इस अधिनियम के द्वारा एक नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश तो की गई थी, लेकिन ये पूरी तरह से प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित नहीं कर पाया जो कि सही हो, स्वच्छ हो। अगला जो हमारा प्रश्न है दैट इज़ थियोसोफिकल सोसाइटी के उद्देश्य। यहाँ आप चाहें तो नाम भी लिख सकते हैं किसने स्थापना किया था, लेकिन जरूरी है कि आप इस डायरेक्ट उद्देश्य लिखें। तो पहला उद्देश्य जाति, उपजाति, रंग और धर्म के भेदभाव को मिटाना, सभी धर्मों के प्रति सहिष्णुता और उनमें समन्वय, और तीसरा प्रकृति के गूढ़ रहस्यों तथा मनुष्य की गुप्त शक्तियों का स्पष्टीकरण करना।
अगला जो हमारा प्रश्न है that is Begum Hazrat Mahal. ये लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी थी और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में या स्वतंत्रता संग्राम में इन्होंने लखनऊ में क्रांति का नेतृत्व किया था। तीसरा पॉइंट लिख सकते हैं कि जब अंग्रेजों ने लखनऊ पर वापस कब्जा कर लिया तो इन्होंने लखनऊ नेपाल पलायन कर लिया था, नेपाल चली गई थी और उसके बाद इनके बारे में कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती। तो ये तीन पॉइंट यहाँ लिखने हैं। अगला जो प्रश्न है that is India league. 1875 में शिशिर कुमार घोष द्वारा स्थापित एक राजनीतिक संस्था और इसका उद्देश्य था कि नागरिकों में राष्ट्रवाद की भावना जगाना, राजनीतिक शिक्षा देना, जिससे कि भारतीय जो है राजनीतिक अधिकारों के लिए जागरूक हो सकें। अगला जो हमारा प्रश्न है that is Lucknow pact. 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक संयुक्त योजना पर सहमति बन गई। इस सहमति को पैक्ट का रूप दिया गया 1916 के कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में, इसीलिए इसको लखनऊ पैक्ट कहते हैं। तो 1916 के कांग्रेस अधिवेशन में स्वीकृत हुआ ये और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था कि सरकार पर संवैधानिक सुधारों के लिए दबाव बनाया जाए। हमारा अगला प्रश्न था स्वराज पार्टी। तो असहयोग आंदोलन की समाप्ति पर मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के नेतृत्व में कांग्रेस में एक नई विचारधारा का जन्म हुआ, जो यह मानती थी कि उन्हें विधानमंडलों में प्रवेश कर यानी चुनाव लड़ना चाहिए और विधानमंडलों में जाकर राजनीतिक संघर्ष करना चाहिए, अपनी मांगों को विधानमंडल में उठाना चाहिए। तो ये तीनों पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे। अगला जो प्रश्न है that is postal reservation bill. तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गांधी जी की ग्यारह मांगों में से एक था ये, और इसका उद्देश्य यह था कि गरीबों को राहत देने के लिए डाक टिकटों की कीमतों में कमी की जाए, जिन्हें अंग्रेजी हुकूमत ने बढ़ा दिया था। ये हमारे थ्री मार्कर कंप्लीट हो गए। अब हम लोग बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की, जिन्हें हमें 50 शब्द या 100 वर्ड्स में लिखना। आप लोगों में से कई लोगों ने कहा था कि इन हेडिंग्स का विस्तार कैसे करें, ये सटीक है, लेकिन हमें 100 वर्ड्स पूरे नहीं होंगे, 50 वर्ड तो फिर भी हो जाएंगे पर 100 वर्ड्स नहीं होंगे। तो ये केवल एक फॉर्मेट दिया जाता है आपको, फिर भी मैं आज डिस्कस करूंगा कि आप इसको समझ पाएँ कि कैसे इनका विस्तार किया जाता है। तो पहला जो प्रश्न है that is फ्रांसीसियों की सफल असफलता के क्या कारण थे। तो पहले तो भूमिका लिखिए कि अन्य यूरोपियन ताकतों या अन्य यूरोपियन कंपनियों की तरह फ्रांस कंपनियां भी भारत में आई, उन्होंने भी भारत में अपनी स्थिति सुदृढ़ करने की कोशिश की, लेकिन वे अंग्रेज़ों से पिछड़ गए और इस पिछड़ने के या असफलता के निम्नलिखित कारण थे। पहला, व्यापारिक और आर्थिक श्रेष्ठता का अभाव था।
देखिए, फ्रेंच कंपनी जो थी वो मुख्यतः व्यापार के लिए ही नहीं आई थी, उनके उन्होंने अपने राजनीतिक उद्देश्य भी बना लिए थे। वो आर्थिक हितों को कम महत्व देते थे, जबकि अंग्रेज जो थे वो आर्थिक हितों को प्रायोरिटी देते थे, प्राथमिकता देते थे। तो इसलिए उनमें ये जो एक व्यापारिक कॉम्पिटिटिवनेस थी, है ना, एक प्रतियोगिता की जो भावना थी व्यापारिक, वो कम थी। दूसरा पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं, फ्रांसीसी और अंग्रेजी कंपनियों के संगठन में अंतर था। फ्रांस की जो कंपनी थी वो उसमें वो सरकारी कंपनी थी, उसमें राजा और मंत्रियों का पैसा लगा हुआ था, जिसके फलस्वरूप राजनीतिक हस्तक्षेप स्वाभाविक था। जबकि जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अंग्रेज कंपनी थी, वो प्राइवेट कंपनी थी और उनका मुख्य उद्देश्य जो होता था वो कंपनी के फ़ायदे के लिए होता था, उसमें किसी तरह का राजनीतिक हस्तक्षेप सामान्यतः नहीं होता था। तो ये एक फ़ायदा था। तीसरा जो पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि अंग्रेजी नौसेना की श्रेष्ठता। अंग्रेजी नेवी या इंग्लिश नेवी जो थी वो पावरफुल थी फ्रेंच नेवी से, जिसकी वजह से उनके शिप्स को या उनके जो मालवाहक जहाज़ होते थे उनको समंदर में प्रॉपर सुरक्षा मिलती थी। चौथा पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि फ्रांसीसी अधिकारियों के परस्पर मतभेद थे, वो आपस में ही उन लड़ते रहते थे, जिसकी वजह से कंपनी के जो मुख्य उद्देश्य थे उनको पूरा नहीं किया जा पा गया। और पांचवा एक पॉइंट हो सकता है कि डुप्ले का उत्तरदायित्व। डुप्ले जब यहाँ आए गवर्नर बनकर के फ्रेंच कंपनी के, तो उन्होंने आर्थिक हितों को कम इम्पोर्टेंस दिया और अपने राजनीतिक उद्देश्य निर्धारित कर लिए और राजनीतिक उद्देश्यों के लिए वो इंटरफेयर करने लगे भारतीय राजाओं के, के मामलों में, जिससे कि कंपनी पीछे चली गई। तो ये प्रमुख कारण थे फ्रांसीसियों की असफलता के। और आर्थिक रूप से पिछड़ने के कारण फ्रांसीसी युद्ध में भी अंग्रेजी कंपनी के सामने टिक नहीं पाए। तो ये लास्ट में एक कंक्लूजन भी आप लोगों को लिखना है। फिर अगला प्रश्न था कि प्लासी के युद्ध का परिणाम और महत्व। तो यहाँ पे सिर्फ एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध नवाब के बंगाल सिराजुद्दौला और East India British East India Company के कमांडर रॉबर्ट क्लाइव के मध्य लड़ा गया, या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना के मध्य लड़ा गया, जिसमें षड्यंत्र के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई या विजयी हुई। इसके निम्नलिखित परिणाम हुए और जो महत्वपूर्ण है। तो मुख्य जो हमको जोर देना है वो इन महत्व और परिणामों पे देना है। पहला, बंगाल पर अंग्रेजों का नियंत्रण स्थापित हो गया इनडायरेक्टली। उन्होंने सिराजुद्दौला को हटाकर मीर जाफ़र को नवाब बना दिया और मीर जाफ़र एक कठपुतली बनकर रह गया। मीर जाफ़र से ईस्ट इंडिया कंपनी ने युद्ध हर्जाने के तौर पे बहुत सारी धन संपत्ति वसूली। कंपनी के अधिकारियों ने व्यक्तिगत गिफ्ट लिए उससे। तो ये एक तरह का नियंत्रण बना बंगाल पर अंग्रेज़ों का। बंगाल की आर्थिक दुर्दशा हुई। क्यों? क्योंकि मीर जाफ़र को बहुत सारा धन कंपनी को देना पड़ा। कंपनी को आर्थिक लाभ हुआ, उसी का दूसरा पहलू। बंगाल ने पैसा कंपनी को दिया तो कंपनी के पास पैसे और आर्थिक स्थिति जो है उसकी मजबूत हो गई। कंपनी के गौरव में वृद्धि हुई। यहाँ पे कंपनी को यह आत्मविश्वास आ गया कि वो किसी भी भारतीय राजा को हटा सकते हैं, वो एक किंग मेकर की भूमिका निभा सकते हैं और इससे उनको काफ़ी आत्मविश्वास मिला। आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष पर प्रभाव पड़ा। अंग्रेजों को आर्थिक स्थिति मजबूत किया, एक तो प्लासी के युद्ध के बाद हो गई उनकी, जिससे कि वो फ्रांसीसियों पे भारी पड़ने लग गए। अगला हम लोग पॉइंट डिस्क्राइब कर सकते हैं कि अंग्रेजों के लिए भारत विजय का मार्ग खुल गया। प्लासी वो पहला युद्ध था जिसमें अंग्रेजों को यह विश्वास हो गया था कि नहीं, वो अन्य राजाओं को भी हरा सकते हैं। और लास्ट पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि बक्सर के युद्ध की आधारशिला रखी गई। यहीं पे निर्धारित हो गया था कि आगे चल कर के भी अंग्रेजों के साथ युद्ध होगा और हुआ। मीर जाफर को हटाकर उन्होंने मीर कासिम को नवाब बनाया। मीर कासिम इस बात को जानता था कि अंग्रेज मुझे कठपुतली की तरह यूज़ करेंगे, इसलिए उसने शुजाउद्दौला शाह आलम की संयुक्त सेनाओं के साथ मिल करके एक युद्ध लड़ा जिसको हम बक्सर का युद्ध कहते हैं। तो वो पृष्ठभूमि यहीं तैयार हो गई थी। तो ये सारी बातें हम लोग दो दो लाइन डिस्क्राइब कर सकते हैं जिससे कि हमारा जो वर्ड लिमिट है वो पूरी हो जाएगी। और लास्ट में कंक्लूजन लिख सकते हैं कि प्लासी का युद्ध जो था और उसका जो परिणाम था वो एक फाउंडेशन था ब्रिटिश रूल का भारत में, ब्रिटिश शासन का भारत में फाउंडेशन, नींव थी जिस पर वह इमारत खड़ी हुई। अगला हमारा प्रश्न था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के सैन्य कारण। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के और भी कारण हैं, लेकिन यहाँ प्रश्न में केवल सैन्य कारण पूछा गया है तो आपको सैन्य कारण ही बताना है। यहाँ केवल चार पॉइंट लिखे गए हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा भूमिका देनी है, इन चारों पॉइंट्स का डिस्क्रिप्शन देना है और फिर एक कंक्लूजन देना है। तो ये आपका सौ शब्दों के आसपास पहुँच जाएगा। भूमिका में क्या लिखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मुख्यतः एक सैन्य क्रांति थी जो सैनिक असंतोष के कारण भड़की, मेरठ से शुरू हुई, है ना। वे सैन्य असंतोष निम्नलिखित कारणों से थे। अभी चार कारण आपको बता देने हैं। पहला, उच्च पदों पर भारतीयों की नियुक्ति न होना।
ब्रिटिश सेना में जो उच्च पद थे वो केवल यूरोपियंस के लिए एक तरह से रिजर्व थे। कभी भी भारतीय सैनिकों को सूबेदार से ऊपर नहीं बनाया जाता था। सामान्यतः उन्हें सूबेदार तक ही प्रमोट किया जाता था, भले ही वो कितने भी काबिल क्यों ना हो। जबकि यूरोपियंस कम काबिल होने के बावजूद भी सुपीरियर पोस्ट पे उनको रखा जाता था। दूसरा, वेतन में असमानता। एक ही रैंक पर एक भारतीय है और दूसरा यूरोपियन है, तो यूरोपियन को ज़्यादा सैलरी मिलती थी, ज़्यादा भत्ते मिलते थे, जबकि भारतीयों को कम। इससे एक तरह का आर्थिक असमानता भी बनती गई उनके मध्य और एक असंतोष बना। तीसरा पॉइंट, भारतीय सिपाहियों और अधिकारियों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता था। उन्हें काला ब्लैक कह करके गाली गलौज किया जाता था उनके साथ। तो ये एक तरह का सोशल जो प्रेस्टीज थी, सामाजिक, वो भी भारतीय सिपाहियों और भारतीयों की अच्छी नहीं थी सेना में। और जो तात्कालिक कारण था वो था चर्बी वाले कारतूस। नए कारतूसों पर सुअर और गाय की चर्बी लगी होती थी, जिसको मुंह से खींचकर राइफल में लोड करना होता था। और यह गाय या सुअर की चर्बी ना तो मुस्लिम खींचना पसंद करते थे और ना ही हिंदू, दोनों के लिए आपत्तिजनक बात थी और यही तात्कालिक कारण बना। तो ये चार पॉइंट हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। और अंत में फिर कंक्लूजन भी कर दें कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मुख्यतः सैनिक असंतोष की ही क्रांति थी और सेना ने ही इसमें मुख्य भाग लिया मुख्य तौर पे। तो इस तरह से ये हंड्रेड वर्ड्स हो जाएंगे। अगला जो हम लोगों का प्रश्न था that is असहयोग आंदोलन के कारण। तो एक छोटा सा भूमिका लिखिए। 1920 में महात्मा गांधी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई। इसके निम्नलिखित कारण थे। पहला कारण, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर सरकार अपने वादे से मुकर गई। प्रथम विश्व युद्ध में भारतीयों का समर्थन और सहयोग पाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने यह वादा किया था और यह घोषणा की थी कि वह प्रथम विश्व युद्ध लड़ रही है लोकतंत्र को बचाने के लिए, लोगों के आत्मनिर्णय को बचाने के लिए, उनकी शक्ति प्राप्त करने के लिए। और युद्ध के बाद ब्रिटिश सरकार भारत में भी लोकतंत्र को बढ़ावा देगी, आत्मनिर्णय के अधिकार लोगों को मिलेंगे। और ख़त्म होने के बाद सरकार ने ये इसमें से कुछ भी मांगे स्वीकार नहीं किए, जो वादा उसने किया था उसको एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये एक तरह का असंतोष क्रिएट हो गया इस समय। दूसरा, 1917 की रूसी क्रांति। 1917 में रूसी क्रांति के फलस्वरूप तख्ता पलट हो गया, जार का शासन समाप्त हो गया। उसने भारतीयों को भी एक आत्मविश्वास दिया कि वो भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ सकते हैं। तीसरा, 1919 ईस्वी का अधिनियम। अंग्रेजी हुकूमत ने 1919 में एक भारत सरकार अधिनियम लेकर के आई, जिसमें आंशिक उत्तरदायित्व तथा केंद्र व प्रांतीय विषयों का बंटवारा भी किया गया था। और इन व्यवस्थाओं को न तो कांग्रेस ने एक्सेप्ट किया और ना ही मुस्लिम लीग ने माना। आत्मनिर्णय के सिद्धांत के अनुसार पूरी तरह पर उत्तरदायी सरकार कायम करने के लिए तुरंत कदम उठाना चाह चाहिए था ब्रिटिश सरकार को, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। कांग्रेस ने बार बार ये ये कहा कि सरकार आत्मनिर्णय के सिद्धांत को लागू करे क्योंकि यह उसका वादा है, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इससे एक असंतोष व्याप्त हुआ भारतीय नेताओं में। फिर उन्होंने रोलेट अधिनियम ला दिया। रोलेट अधिनियम के अंतर्गत सरकार चाहती थी कि जो असंतोष क्रिएट हुआ है भारत में उसको किस तरह से दबाया जाए, किस तरह से उसको सप्रेस किया जाए, जिसके अंतर्गत ये व्यवस्था थी कि किसी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता था। उसे जमानत लेने व अन्य कार्यों पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार सरकार को प्राप्त हो गया था इसके कारण, जिसको ब्लैक एक्ट भी कहा गया, काला कानून। तो इससे और ज़्यादा भारतीयों का जो क्रोध था वो बढ़ गया। फिर जलियांवाला कांड हो गया। जलियांवाला कांड हम सब जानते हैं क्योंकि वो रोलेट एक्ट के विरोध में ही वहाँ पे सभा हो रही थी, जिस पर कि जनरल डायर ने फायरिंग करवा दी और हज़ारों लोग मारे गए। फिर खिलाफत आंदोलन, खिलाफत आंदोलन भी एक कारण था, यूँ कह लीजिए कि जस्ट सहयोग असहयोग आंदोलन के पहले ही शुरू हुआ था। तुर्की साम्राज्य की, की अखंडता और पवित्र स्थलों की रक्षा के लिए इसको शुरू किया गया था। भारतीय मुसलमानों ने सहयोग की कर किया इसके माध्यम से। तो ये सारी बातें मिल करके असहयोग आंदोलन के लिए पर्याप्त थी। तो लास्ट में हम लोग लिख सकते हैं कि उपरोक्त कारणों के ने असहयोग आंदोलन के लिए पर्याप्त माहौल क्रिएट किया और असहयोग आंदोलन को शुरू करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, और इस तरह से हंड्रेड वर्ड्स हो जाएंगे। अगला जो हम लोगों का प्रश्न था वो था गांधी इरविन समझौता। देखिए इसमें इसकी मुख्य शर्तें क्या पूछी गई हैं, तो पहले आपको इसकी एक छोटी सी भूमिका देनी है, इसकी पृष्ठभूमि बतानी है कि समझौता हुआ क्यों था, शर्तें कहाँ से आई ये। तो हम लोग देखेंगे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन जब गांधी जी ने शुरू किया था 12 मार्च 1930 को नमक कानून तोड़ते हुए, तो उस समय पूरे देश जो था वो सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हो गया था। उधर साइमन कमीशन की रिपोर्ट आ चुकी थी और सरकार ने गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया था। पहला गोलमेज सम्मेलन बेकार चला गया था, क्योंकि उसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था और इसलिए कोई उसका फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं आ पाया था। तो गवर्नमेंट चाहती थी कि एक तो यहाँ पे शांति माहौल स्थापित किया जाए, ब्रिटिश गवर्नमेंट ऐसा चाहती थी कि आंदोलन बंद हो और कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में भाग ले, और इसके लिए ज़रूरी था कि कांग्रेस और ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच कोई बीच का रास्ता तय कर दिया जाए। तो इसी लिए गांधी इरविन समझौता हुआ 5 मार्च 1931 को, और इसकी मुख्य शर्तें निम्नलिखित हैं। पहला ये था कि कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त करेगी, महात्मा गांधी कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में गोलमेज सम्मेलन में भाग लेंगे, सभी राजनीतिक बंदी जिनके खिलाफ कोई हत्या हिंसा के आरोप नहीं है उनको मुक्त किया जाएगा, विदेशी वस्त्रों शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना जारी रहेगा और समुद्री क्षेत्रों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति दे दी गई। तो ये पांच मुख्य शर्तें थीं। और लास्ट में आप कंक्लूजन कर सकते हो कि गांधी इरविन समझौते के अंतर्गत ही गांधी जी फिर गोलमेज सम्मेलन द्वितीय जो हुआ था उसमें उन्होंने भाग लिया, लेकिन उसका भी कोई परिणाम संतोषजनक नहीं निकला। फिर हमारा जो प्रश्न था लास्ट प्रश्न लॉन्ग आंसर टाइप, भारतीय पुनर्जागरण का भारतीय समाज पर प्रभाव। तो एक छोटी सी भूमिका आपको लिखनी है, भारतीय पुनर्जागरण क्या था, ये मैं छोड़ रहा हूँ यहाँ पे कि भारतीय पुनर्जागरण क्या था, आप सबने पढ़ा है, इसको लिखिएगा। और उसके बाद उसका प्रभाव क्या पड़ा, तो प्रभाव ये है कि बुद्धिजीवी दृष्टिकोण का विकास हुआ। अब यहाँ पर एग्जाम्पल भी देना है आपको कि भारतीय पुनर्जागरण के अंतर्गत जब भारतीयों को पाश्चात्य आधुनिक शिक्षा प्राप्त हुई तो बुद्धिजीवी वर्ग सामने आया। राजा राम मोहन राय इसके प्रतिनिधि थे, देवेंद्र नाथ टैगोर इस समाज के प्रतिनिधि थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर इस समाज का प्रतिनिधित्व करते थे। तो ये सब बुद्धिजीवी वर्गों का एक उदाहरण भी देना हो कि इस तरह के बुद्धिजीवी आए जिन्होंने धार्मिक जीवन में बाह्य आडंबरों की समाप्ति के लिए प्रयास किया। अब इसके अंतर्गत आप बताएंगे कि कैसे बलि प्रथा का विरोध किया उन्होंने, है ना, मूर्ति पूजा का विरोध किया। एक दो एग्जाम्पल लिख करके इसको डिस्क्राइब करना है। तीसरा पॉइंट, सामाजिक कुरीतियों की समाप्ति का प्रयास किया गया, विधवा पुनर्विवाह, बाल विवाह की समाप्ति का प्रयास, सती प्रथा का अंत, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन करें। भारतीय सभ्यता और संस्कृति के, के गौरव की भावना जागी। इन लोगों ने ये भावना व्यक्त की कि हमारी जो सभ्यता है, प्राचीन संस्कृति है, वो हमारी श्रेष्ठ संस्कृति है, क्योंकि अंग्रेजों ने ये दिखा दिया था कि नहीं हम इन्फीरियर हैं, लेकिन इन्होंने कहा, ये जो बुद्धिजीवी वर्ग जागा कि नहीं हमारी जो सभ्यता और संस्कृति है उसमें हमें गर्व होना चाहिए। विवेकानंद, गर्व से कहो हम हिंदू हैं, दयानंद सरस्वती, बैक टू वेदास, ये उदाहरण देने हैं कि इससे गौरव की भावना जागी।
भारतीयों में अपने अतीत के अध्ययन के प्रति रुचि, अगेन बैक टू वेदास, वेदों की ओर लौटो, दयानंद सरस्वती कि अपने अतीत को पढ़ो, समझो, तो ये एक इंटरेस्ट जगाया गया। राष्ट्रीय एकता और देशभक्ति की भावना का विकास हुआ। उस समय राष्ट्र जैसी कोई चीज़ नहीं होती थी, राजा महाराजा होते थे अंग्रेज़ों से पहले, अपने अपने सबके राज्य थे, लेकिन ये इस पुनर्जागरण ने या पुनर्जागरण के जो प्रतिनिधि थे हमारे समाज सुधारकों ने एक राष्ट्रीय एकता की बात कही, देशभक्ति की भावना जगाने की बात कही, जिसमें आप नाम ले सकते हैं विवेकानंद स्वामी, दयानंद सरस्वती का। समाचार पत्रों का विकास हुआ, बहुत सारे समाचार पत्रों का नाम आप लिख सकते हैं जो भारतीयों ने प्रकाशित किए, है ना, मिरातुल अखबार राजा राम मोहन राय का। लोकतंत्र, स्वतंत्रता तथा समानता की भावनाओं का संचार हुआ, क्योंकि पुनर्जागरण वेस्ट से ही यहाँ आया था, पश्चिमी देशों से ही यहाँ आया था, तो लोकतंत्र, स्वतंत्रता और समानता की जो आधुनिक विचारधारा थी उसको भारत में भी इन बुद्धिजीवियों ने प्रचार प्रसार किया और जिसके फलस्वरूप एक ताकतवर शिक्षित समाज क्रिएट हुआ भारत में, जिसको, जिसने बाद में अंग्रेजों का खुलकर सामना किया, विरोध किया, स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी, है ना। और इसीलिए एक इतिहासकार ने, किसी ने लिखा है कि अंग्रेजों, अंग्रेजी बेड़ियों को भारतीयों ने अंग्रेजी हथौड़े से ही काटा। उसमें अंग्रेजी हथौड़े जो हैं ये आधुनिक शिक्षा पुनर्जागरण है और बेड़ियाँ अंग्रेजों की दासता। तो इन आठ पॉइंट्स को आपको डिस्क्राइब करना है, तब जाकर के ये 300 शब्दों में या 200 शब्दों में कन्वर्ट हो जाएगा। अपनी शब्द सीमा को ध्यान रखते हुए इनका डिस्क्रिप्शन लिखना है। उम्मीद करता हूँ आज मैंने कोशिश की कि आप लोगों को पॉइंट्स भी डिस्क्राइब करके बताऊँ। उद्देश्य होता है कि वीडियो को छोटा रखा जाए ताकि आप लोग इसको पूरा देखें, क्योंकि लंबा वीडियो देखना थोड़ा सा असहज होता है। फिर भी यदि किसी तरह की कोई कन्फ्यूजन हो, डाउट हो, तो आप हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।